प्रोवीजनल आंसर की आपने रेट का देखा होगा और उसके अपने मांक्स को टोटल किया होगा कई लोगों का डाउट है सर्फ ब्रॉशर में 210 मिनीमम मांक्स दिया हुआ है सो मैं यह आपका doubt clear कर दू कि test A के अंदर minimum 105 marks होने चाहिए और जो बचे हुए marks हैं वो मिला के यानि test B interview के बाद आपका 210 minimum score होना चाहिए then you are eligible for taking registration in PhD तो अभी अगर suppose किसी के 150 marks आये हैं so उसको interview में minimum 60 marks achieve करने होंगे for totaling of 210 marks so I hope your doubt is clear कि 210 total marks है ना कि test A के marks test A के 105 है only so आप उसी according अपनी तयारी करें और total marks से ज्यादा achieve करें all the very best to you